आज हम इस वीडियो में standard eight subject maths English medium उसमें चैप्टर नंबर इलेवन मेंसुरेशन जिसके क्वेश्चन नंबर वन और टू हमने अगले वीडियो में देख लिए थे। आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करेंगे। यदि आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलो बात करते हैं question number three. The shape of a garden is rectangular in the middle and semi circular at the ends as shown in the diagram. Find the area and the perimeter of this garden. Length of rectangle is 20 minus 3.5 plus 3.5 जो ब्रैकेट में दिया गया है मीटर्स। इधर आपको शेप दिया गया है जो कैसा है, दो ऐसे सेमी सर्कल है और एक रेक्टेंगल है, बराबर। टोटल जो शेप है उसकी लेंथ आपको दी गई है कितनी, 20 मीटर, और ब्रेथ आपको दी गई है 7 मीटर। <clears throat> पहले इस तरह से हमें ड्रॉ करना है वो। तो सबसे पहले क्या दिया गया है, टोटल लेंथ आपको दी गई है, total length of the shape is equal to 20 metre, और ये आपको दिया गया है 7 मीटर। ये क्या है, सर्कल का डायमीटर। तो लिखेंगे हम डायमीटर ऑफ हाफ सर्कल या सेमी सर्कल कितना है, 7 मीटर। तो हमें डायमीटर की कुछ ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हम उसको रेडियस में कन्वर्ट कर लेंगे, D upon two seven by two metre. Okay, चलो ये टोटल जो लेंथ है उसमें से हमें रेक्टेंगल की लेंथ चाहिए, तो मैं क्या करूं, length of the rectangle is equal to twenty, उनमें से मुझे क्या निकालना होगा, ये जो है ना पार्ट, हमें सिर्फ इतना ही चाहिए, तो उनमें से ये पार्ट और ये पार्ट निकालना होगा, बराबर। तो ट्वेंटी माइनस सेवन को टू से डिवाइड करो तो क्या आएगा, three point five, three point five plus three point five, बराबर। एक थ्री पॉइंट फाइव का तो दूसरा भी इतना ही होगा थ्री पॉइंट फाइव का, तो twenty minus three point five three point five यानी क्या, सेवन, बराबर। थ्री में थ्री डालो तो सिक्स और पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव यानी पूरा वन होगा, इसलिए सिक्स में वन डालो सेवन। ट्वेंटी में से सेवन निकालो अब तो क्या आएगा आंसर, थर्टी मीटर। तो ये आपकी मिल गई थर्टी मीटर की लेंथ। अब ब्रेथ तो ऑलरेडी है आपके पास कितनी, सेवन मीटर। ओके, चलो मुझे इसका एरिया चाहिए। The area of the rectangle is equal to L multiply B. L की जगह थर्टीन, बी की जगह सेवन, थर्टीन सेवन चार नाइन्टी वन मीटर के ऊपर स्क्वायर। चलो उसके बाद हम बात करते हैं, ये जो हाफ सर्कल है ना उसका एरिया मुझे फाइंड करना है। The area of semi circle, चलो इसके लिए क्या है, पाई आर के ऊपर स्क्वायर, लेकिन ये पूरे सर्कल का है, लेकिन हमें क्या चाहिए सिर्फ हाफ सर्कल का, तो टू से डिवाइड कर देना है। और ऐसे एक नहीं कितने हैं, दो है, इसलिए टू से मल्टीप्लाई करना है। टू टू कट, पाई की जगह क्या लेना है हमें, कुछ इसमें दिया नहीं गया है, इसलिए twenty two upon seven, R की जगह मैं क्या लूँ, थ्री पॉइंट फाइव उसके ऊपर square, twenty two upon seven three point five यानी thirty five upon ten, thirty five upon ten. Point के राइट साइड में वन डिजिट है इसलिए वन जीरो आएगा। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू इलेवन ज़ा twenty two, eleven multiply thirty five, thirty five multiply eleven, eleven five ज़ा fifty five, carry five, eleven three ज़ा थर्टी थ्री में फाइव डालो थर्टी एट, थ्री एट फाइव, और अभी भी टेन है इधर, इसलिए वन डिजिट के बाद point, thirty eight point five metre के ऊपर स्क्वायर। अब हमें क्या करना है, इन दोनों एरिया का टोटल करना है। Total area of a shape, जो आपको शेप दिया गया है वो, तो 98 प्लस 38.5, चलो पॉइंट फाइव को इधर रहने, ऐसे ही रहने दो, एट में एट डालो, इधर कितने हैं नाइन्टी वन है, चलो एट में वन डालो तो नाइन, नाइन में थ्री डालो तो ट्वेल्व, तो one twenty nine point five metre के ऊपर स्क्वायर, ये पूरे शेप का एरिया में मिल गया। अब हमें क्या चाहिए, पेरीमीटर।
The perimeter of semi circle, चलो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, टू पाई आर, लेकिन ये कैसा है, सेमी सर्कल है, इसलिए टू से डिवाइड भी करना होगा। और ऐसे एक नहीं है, कितने हैं, दो है, बराबर। तो two two cut, two pi R, two इधर ऐसे ही, पाई की जगह twenty two upon seven, R की जगह क्या आएगा three point five, two multiply twenty two upon seven, point निकाल दो तो नीचे क्या आएगा टेन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू टू कट, क्या आंसर आया ट्वेंटी टू मीटर। अब मुझे क्या चाहिए, किसके पेरीमीटर, रेक्टेंगल की। तो the perimeter of a garden, ये पूरा जो गार्डन है ना उसकी मैं बात करूं तो कितना पार्ट हमें लेना होगा, जो अब इसमें ध्यान देना, एक ये और एक ये पार्ट, बराबर, और ये लाइन जो है डायमीटर वो हमें लेने की जरूरत नहीं। पेरीमीटर यानी क्या है, सभी जो बाउंड्री है ना उसकी ही हमें बात करनी होती है। तो ये और ये और ये दो लेंथ है ना उसकी मैं बात करूँगा। तो ट्वेंटी, ये ट्वेंटी है तो ये भी ट्वेंटी होगा, बराबर। और दूसरा, और हाँ, इसमें ट्वेंटी की जगह हमें क्या लेना है, सिर्फ ये रेक्टेंगल की ही हमें बात करनी है। तो ये हमने फाइंड किया था, कितना आया था थर्टीन। तो इधर मैं ट्वेंटी की जगह क्या लेता हूँ, थर्टी, ओके, ये भी थर्टी, और ये जो ऊपर वाला हमें मिला आंसर ट्वेंटी टू, ये क्या है, दो जो सेमी सर्कल है ना उसकी साइड, बराबर। चलो इन तीनों का हमें करना है एडिशन, टू में थ्री डालो तो।